Hello friend, welcome to my channel Mastaan auto tech. दोस्तों, आज हम करने वाले हैं Hyundai XCENT का steering control module repair और ये आज हमारे पास आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए और इसका पार्ट नंबर होता है बी ए थर्टी फाइव ए। ये कुछ आई टेन ग्रैंड्स के मॉडल में भी आता है और XCENT में आता है। तो इसको हमने ऑलरेडी इसके स्क्रू वगैरह ओपन किए हुए हैं। तो इस तरीके से ये होता है इसका पीसीबी बोर्ड। देखने में लग रहा है बिल्कुल न्यू कंडीशन, कहीं पर भी कोई रस्टिंग नज़र नहीं आ रही है, कहीं पर कोई वाटर डैमेज, कोई बर्न, कहीं से भी कुछ जला हुआ टूटा फूटा कुछ नज़र नहीं आ रहा है, एकदम परफेक्ट कंडीशन में लग रहा है। लेकिन सभी अच्छी तरीके से इसको देखने के बाद पूरे बोर्ड को आगे और पीछे से हमें एक ये आगे और पीछे से बिल्कुल सब कुछ इसके कंपोनेंट देखने में तो सही लग रहे हैं, लेकिन एक चीज़ हमें नज़र आई है इसमें जो कि हम आपको दिखाते हैं। ये जो इसकी मेन आईसी है इसमें एक छोटा सा होल हो चुका है। ये शायद आपको नज़र आ रहा हो या मैं दिखा पा रहा हूँ। ये बहुत छोटा सा एक इसमें होल हो गया जो कि आईसी के बस्ट होने की वजह से होता है। ये शायद अभी आपको नज़र आए। ये एक बहुत छोटा सा यहाँ पर होल हो चुका है इसमें। इसका मतलब ये आईसी हमारी बस्ट हो चुकी है और इस मॉड्यूल में ये आईसी ख़राब है और इस आईसी के ख़राब होने की वजह से ही ये EPS control module work नहीं कर रहा है। तो अब हम इस आईसी को सबसे पहले रिमूव करेंगे और इसकी जगह नई आईसी लगाएंगे और उसके बाद हम इसको टेस्ट करके देखेंगे कि ये हमारा वर्क करता है या नहीं। तो ये ख़राब वाली आईसी हमने इसकी निकाल दी है। एक बार अपने आयरन से इसके सभी पिन से सोल्डर को, एक्स्ट्रा सोल्डर जो है उसको हटा लेते हैं और इसको क्लीन कर लेते हैं एक बार अच्छी तरीके से। तो ये हमारी आईसी रिमूव हो चुकी है। यह है इसकी ख़राब वाली आईसी और ये हमारे पास एक नई आईसी है जो कि हम इसमें लगाएंगे। आईसी लगाने के लिए बड़े आराम से थोड़ा वक्त लेके इसको लगाना होता है। कोई भी पिन आपस में एक दूसरे से टच नहीं होनी चाहिए और इसके लिए आप थोड़ा वक्त ले सकते हैं। इसमें जल्दबाजी की, जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। इसमें आराम से तसल्ली से बिल्कुल सीधी तरीके से इसको बैठाइए।
और फिर इसको फिटिंग कीजिए। हमारे कई सब्सक्राइबर भाई का मैसेज आता है, कॉल आता है कि हमारे पास ये गाड़ी है और हमारा स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल वर्क नहीं कर रहा है, तो आप हमें बता दीजिए कि इसमें हम क्या करें कि ये ठीक हो जाए और हम इसको खुद से ही रिपेयर कर लें। तो मैं उन सभी भाइयों से ये कहना चाहता हूँ कि ये EPS कंट्रोल मॉड्यूल जो होते हैं ये सभी में एक जैसी प्रॉब्लम नहीं आती। हर गाड़ी में, हर EPS module में अलग-अलग कंपोनेंट्स ख़राब होते हैं। ऐसा नहीं है कि सभी स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल में एक ही चीज़ ख़राब है और हम आपको फ़ोन पर ये बता दें कि ये चीज़ आप चेंज कर लीजिए और आपका EPS module ओके हो जाएगा। तो इस तरीके से बिल्कुल नहीं होता है। अगर हम आपको अंदाजे से बता भी दें कि आप इसका ये पार्ट चेंज कर लीजिए तो ज़रूरी नहीं है कि वो पार्ट उसका ख़राब हो और आप सही पार्ट को ही निकाल दें और ख़राबी उसमें कुछ और भी हो सकती है। तो इसमें बहुत सारे छोटे बड़े कंपोनेंट्स होते हैं, इनको सभी को टेस्ट करना पड़ता है मल्टीमीटर से। कुछ वीक हो जाते हैं, कुछ शॉर्ट हो जाते हैं, कुछ बीप करने लगते हैं, कुछ कंपोनेंट्स में रेजिस्टेंस में वैल्यू ज़्यादा आने लगती है, कुछ कुछ में बिल्कुल आनी ही बंद हो जाती है। जो बीप वाले रजिस्टर होते हैं उनमें बीप आनी बंद हो जाती है या बहुत ज़्यादा वैल्यू के साथ बीप आती है। जो मॉसफेट होते हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं या गलत रीडिंग देने लगते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो किसी भी स्टीयरिंग मॉड्यूल में एक जैसा पार्ट चेंज नहीं होता, इसलिए मैसेज करके या फ़ोन करके ये बताना बहुत मुश्किल होता है कि आपकी गाड़ी के स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल में कौन सा पार्ट्स ख़राब होगा। ये सब आपको मल्टीमीटर से ही टेस्ट करना होगा, उसी से आपको पता चलेगा कि क्या कंपोनेंट्स इसका ख़राब है और तभी आप उसको रिपेयर कर पाएंगे। अभी एक हमारे सब्सक्राइबर भाई के पास इयोन थी, उन्होंने अपनी इयोन का स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल खुद ही ओपन किया, खुद ही उसको रिपेयर करने की कोशिश की और वो शायद एलईडी रिपेयरिंग का काम करते थे और उन्होंने अपने अच्छे खासे स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल को उसके ट्रैक उखाड़ दिए, उसमें एलईडी के कंपोनेंट्स रेजिस्टेंस लगाने की कोशिश की, तो बहुत ही अच्छा उनका जो कि बहुत अच्छे तरीके से रिपेयर हो जाता और शायद उन्हें दोबारा इस तरह की प्रॉब्लम ही नहीं आती उनकी गाड़ी में। लेकिन उन्होंने अपने अच्छे खासे स्टीयरिंग मॉड्यूल को ख़राब कर लिया और जब वो हमारे पास लेकर आए तो उसके सब बहुत सारे ट्रैक उखड़े हुए थे और उसको रिपेयर करना बहुत ही मुश्किल था।
तो कभी आपके पास इस तरह की प्रॉब्लम आती है और आप तो आप किसी steering control module repair करने वाले भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं, जो ईसीएम वगैरह रिपेयर करते हैं उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी सिटी में, आपके स्टेट में, तो आप उनसे रिपेयर कराइए, उससे आपका नुकसान होने से बचेगा और आपका काम ठीक हो जाएगा। और अगर आप हमारे पास भेजना चाहें, आप इंडिया में किसी भी स्टेट से हों, किसी भी सिटी से हों, आप हमारे पास अपने EPS control module को रिपेयरिंग के लिए कुरियर से भेज सकते हैं। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उससे whatsup पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आपको अच्छी तरीके से steering control module repair करके दिया जाएगा और हम तसल्ली से काम करते हैं और अच्छी तरीके से अपने पास टेस्ट करके ही कस्टमर को वापस रिटर्न करते हैं। किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, आप बेफिक्र होकर हमारे पास सेंड कर सकते हैं। और एक चीज़ और हम बताना चाहते हैं आपको कि हम सिर्फ steering control module repairing का ही काम करते हैं, हम ईसीएम वगैरह का रिपेयरिंग का काम नहीं करते, हम सिर्फ स्टीयरिंग का ही काम करते हैं। सभी गाड़ियों के स्टीयरिंग का ही हमारा वर्क है। तो आप बेफिक्र होकर हमारे पास अपने steering control module, steering motor या स्टीयरिंग से रिलेटेड कोई भी पार्ट्स हमसे परचेज़ भी कर सकते हैं या रिपेयर भी करा सकते हैं। हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसकी ये आईसी चेंज की है। इस तरीके से प्रेस करके हम आईसी वगैरह चेंज करते हैं। उसकी पिंस को हम अच्छी तरीके से पहले नीचे सेट कर लेते हैं और फिर हर तरफ से इस तरीके से आप उसकी पिंस को हीट गन से उसके सोल्डर को मेल्ट करके फिटिंग कर सकते हो। और अगर कोई भाई चाहे तो पेंसिल आयरन जो आते हैं बारीक पिन वाले, उस आयरन से आप इसकी आईसी की पिंस को सोल्ड कर सकते हैं। आयरन का यूज़ कर लेना चाहिए क्योंकि कई बार हीट गन से पिंस अपने ट्रैक पर नहीं सोल्ड हो पाती, तो आप उसको आयरन से सोल्ड कर सकते हो।
तो इस तरीके से हमारी ये आईसी चेंज हो चुकी है। एक बार अच्छे तरीके से ये चेक कर लेना चाहिए कि कोई पिन आपस में टकरा तो नहीं रही है। कोई पिन आपस में टकराएगी तो शॉर्ट होगी और हमारा eps रिपेयर सही से नहीं हो पाएगा और वो वर्क नहीं करेगा। तो आईसी लगाने के बाद एक बार आराम से इसको चेक कर लेना चाहिए कि इसकी सभी पिन्स अच्छे से सोल्ड हो चुकी हैं या नहीं, या कोई पिन आपस में टकरा तो नहीं रही है। तो ये आईसी हमारी बहुत अच्छे तरीके से फिटिंग हो चुकी है, ये बिल्कुल बढ़िया फिट हो गई है। और अब हम इसको चेक करेंगे कि हमारा जो eps module है ये वर्किंग में आया है या नहीं। तो ये आईसी हमारी हो गई है चेंज। जो इसकी पहली आईसी थी उसमें बस्ट होने की वजह से होल हो चुका था। ये eps control module है XCENT का, Hyundai XCENT। तो अब देखते हैं इसको हम चेक करते हैं। तो हमने कर लिया है इसको फिटिंग बी फोर डबल फोर। ये हमारा eps control module fitting हो चुका है। अब हम ले आते हैं इसको अपनी टेबल पर। ये है हमारी टेस्टिंग टेबल, जिससे कि हम सभी गाड़ियों के eps module test करते हैं। ये हमारी मोटर है जो कि XCENT और i10 grand के eps module को टेस्ट करने के लिए यूज़ होती है और इसके लिए हमें टॉर्क सिग्नल की ज़रूरत पड़ती है। ये हमारी कॉलम में टॉर्क की वायरिंग लगी हुई है और इससे हमें टॉर्क के सिग्नल मिलेंगे जब हम स्टीयरिंग को लेफ़्ट या राइट घुमाएंगे तो ये मोटर हमारी घूमेगी। तो चलिए चेक करते हैं। तो ये मोटर हमारी घूमने लगी है। जैसे ही हम स्टीयरिंग को घुमाते हैं तो हमारा टॉर्क सेंसर जो है सिग्नल देता है eps module को और eps module हमारा करंट सप्लाई करता है मोटर को। तो ये हमारे कनेक्शन हुए हुए हैं और ये बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो ये हमारा eps module बढ़िया से रिपेयर हो चुका है और ये गाड़ी में भी परफेक्टली वर्क करेगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जल्दी मिलेंगे किसी नई वीडियो में। Thank you for watching.